वार्षिक परीक्षा कक्षा दसवीं 2024 का संस्कृत का पेपर देखते हैं। पहला प्रश्न है, नदीनाम इत्यस्मिन् पदे विभक्तिः अस्ति। तो नदीनाम में षष्ठी बहुवचन है। अगला प्रश्न, तस्मिन् इत्यस्मिन् पदे वचनम अस्ति। तो तस्मिन् शब्द सप्तमी विभक्ति एक वचन है। अगला है, अस्माभिः सर्वदा सत्यं वक्तव्यम। तो इसमें सर्वदा शब्द जो है वो अव्यय है। यहाँ प्रश्न पूछा है अव्यय अस्ति पूछा है, तो अव्यय है यहाँ पर सर्वदा बा। इसके बाद अधोलिखितेषु शब्देषु अव्यय पदम नास्ति। तो अधोलिखितेषु अव्यय नहीं है, रमा अव्यय नहीं है, बाकी तत्र सर्वत्र सदा ही अव्यय हैं। बालकान इत्यस्मिन् पदे विभक्ति अस्ति, तो द्वितीया विभक्ति है और बहुवचन है, तो इसका आंसर हो जाएगा बा। धेनवः इत्यस्मिन् पदे वचनम् अस्ति, धेनवः धेनु धेनु धेनवः, यहाँ पर बहुवचन है, बहुवचनम। अग्रे चलतु, प्रदत्तैः शब्दैः रिक्त स्थानानि पूरयत। तो यहाँ पर आपको खाली स्थान भरने हैं जो शब्द दिए गए हैं। पहला ही प्रश्न है, सुलभः इत्यस्य पदस्य विलोम पदम। तो सुलभा का हो जाएगा दुर्लभः। शीघ्रम के लिए झटिति बोलते हैं या सत्वरम भी बोलते हैं, तो ये आ जाएगा। श्वेतः अश्वा धावति इत्यस्मिन् वाक्ये विशेषणम अस्ति, तो यहाँ पर अश्वेतः जो है वो विशेषण हो जाएगा। इसके बाद जननी तुल्य वत्सला इत्यस्मिन् वाक्ये विशेष्य, यहाँ पर विशेष्य पूछा है तो यहाँ विशेष्य है जननी, जननी ऑप्शन ये है। बाकी बिल्कुल सरल खाली स्थान है, दुनिया के सरलतम प्रश्न आए हैं ये। सलिलम इत्यस्य पदस्य पर्याय पदम, सलिलम का पर्याय पदम हो जाएगा जलम। इसके बाद निर्मलम इत्यस्य विलोम पदम, निर्मलम का विलोम पदम समलम। इसके बाद चलते हैं आगे, जहां आपको युग्म मेलन करना है, यानी सही जोड़ियां मिलानी है। तो देखते हैं, पहला प्रश्न है सूर्योदय। तो सूर्योदय में संधि आदि पूछेंगे या समास भी होता है। तो सूर्योदय में दी गुण संधि है, तो इसका ऑप्शन गुण संधि देखते हैं कहाँ दिया हुआ है। गुण संधि ये दिया हुआ है। इसके बाद देखते हैं अनुरूपम, इसमें अव्ययीभाव समास है तो ये अव्ययीभाव हो गया। इसके बाद चौर भयम, यहाँ पर तत्पुरुष समास है, पंचमी तत्पुरुष, तो तत्पुरुष कहीं दिया हुआ है, ये देखेंगे हम, ये दिया हुआ है। इसके बाद त्रिभुवनम में द्विगु समास, संख्या पूर्वे द्विगु, तो ये द्विगु समास हो गया। पुस्तकालय इत्यत्र दीर्घ स्वर संधि अस्ति, पुस्तक धनालय निश्चलः, तो यहाँ पर निधन छलः ये उसका बन जाएगा। इसमें भी कंफ्यूज हो सकते हैं, पर ये ही सही लगाना है आपको। अगला प्रश्न देखते हैं, एक पदेन उत्तरम लिखत। एक पदेन, वैसे चला भी वो छत्व के कारण से चा का छा होता है, फिर छस चोटी, खैर निश्चला उसमें आंसर लगाना है। एक पदेन उत्तरम लिखत, दुर्बले सुते कस्याः अधिका, कस्याः स्त्रीलिंग में प्रश्न पूछा है तो उत्तर है मातु। ये जननी तुल्य वत्सला का प्रश्न है। पिता पुत्राय बाल्ये किम यच्छति? पिता पुत्राय बाल्ये विद्याधनम यच्छति। ठीक है, इसके बाद आदाय इत्यस्मिन् पदे ल्यप् प्रत्ययः अस्ति, सरल प्रश्न है। इसके बाद कथयितुम में कौन सा प्रत्यय, कथयितुम में तुमुन प्रत्यय है। ठीक है, ये पढ़ाए गए हैं। पाधन्त्वा ये बनेगा पीत्वा, ये इसमें गड़बड़ कर सकते हैं बच्चे, ये पीत्वा बनता। अनिसम महानगर मध्य, इसकी धातु भी जैसे पिबती का पीयते बनता है करों वाच्य में, गायती का गीयते बनता है, गा पा ऐसी जो धातु हैं इनमें ईकार हो जाता है आगे। अनिसम महानगर मध्य किम प्रचलति, तो अनिशम महानगर मध्य कालायस चक्रम, हमने जो गीत गाया था महानगर मध्य चलदनिशम कालायस चक्रम। प्रश्न नंबर पाँच, पिबति इत्यस्मिन् पदे, तो वहाँ कालायस चक्रम आंसर था, इत्यन पदे एक वचनम नास्ति लिख दिया, यहाँ देखो नास्ति लिख दिया, इसका मतलब एक वचन ही है, तो ये डायलॉग कैसा है, गलत है, है ना। तो ना अपठत इत्यस्मिन् पदे लकारः अस्ति, अपठत इत्यस्मिन् पदे अगर लकार पूछा है तो फिर अपन देखेंगे दो और इसके बाद अपठत इत्यस्मिन् पदे लकारः अस्ति, तो अपठत में लंग लकार है, लंग को ऐसे लिखेंगे लंग लकारः। निर्गच्छति इत्यस्मिन् पदे निरुपसर्गः अस्ति आम। ठीक है, अपठत वाला ये भी आम है, पहला ना हो जाएगा। प्रत्युपकार है इत्यस्मिन् पदे प्रउपसर्गः अस्ति न, प्रति उपसर्ग है। लभते इत्यस्मिन् पदे प्रथम पुरुष अस्ति आम, लभते लभेते लभन्ते प्रथम पुरुष है। आसीत इत्यस्मिन् पदे बहुवचनम अस्ति नहीं, आसीत में एक वचन है तो ये हो जाएगा ना, आसन बहुवचन है, तो पहला ना और अंतिम ना बाकी लगभग आम। ये भी ना है, पहला चौथा और लास्ट ना है, बाकी आम। इसके बाद देखते हैं, एक बार ध्यान से सुन लीजिएगा। मयूरः कथम मुद्रा नृत्य मुद्रायाम स्थितः अस्ति, तो कथम यहाँ पर इन्होंने नृत्य मुद्रा कैसे क्रिया की विशेषताएं पूछी है, तो नृत्य मुद्रा की विशेषता ये थी कि पिच्छान उद्घाट्य, तो ये पिच्छान, पिच्छान का ना हलंत रहेगा द्वितीय बहुवचन, और उद्घाट्य, उद्घाट्य या फिर पिच्छान विकीर्य ऐसा भी लिख सकते हैं। अगर अथवा वाला किया है तो अंत्य प्रकृति माता कथति भो यूयम, भो यूयम सर्वे मे एव संततयः, आप सभी मेरी संतान हैं, वृथा कोलाहलम कलहम मा कुरुत। इसके बाद भूकंपस्य केंद्र बिंदु कः जनपदः आसीत्? भूकंपस्य केंद्र बिंदु कच्छ जनपदः आसीत्, कच्छ। समस्त राष्ट्रम कीदृशे उल्लासे मग्नम आसीत्? तो समस्त राष्ट्रम कीदृशे, कीदृशे मतलब गणतंत्र दिवसस्य कीदृशी कस्य गणतंत्र दिवस उल्लास मग्नम आसीत्। इसके बाद नृत्य मुद्रायाम, ऐसा नृत्य गीत वादित्राणाम, गणतंत्र दिवसस्य नृत्य गीत वादित्राणाम उल्लासे। इसके मीनः कदा दीनां गतिं प्राप्नोति, जो मीन, मीन यानी मछलियाँ तालाब में रहती हैं वो दीन गति को कब प्राप्त करती हैं? तो मीनः यदा, यदा से आंसर शुरू करेंगे, यदा शरः यह सरोवरः संकोचम अंचति या प्राप्नोति, संकोचम यानी सिकुड़ जाता है, तदा मीना दीनाम गतिम प्राप्नोति। तो आगे सरः संकोचम अंकुचति, अंचति या प्राप्नोति। कुशलव्यो वंशस्य कर्ता कः? तो भगवान, प्रथमा विभक्ति का भगवान सहस्र दीधीति, सहस्र दी धी, धा में छोटी ह्रस्व और ती में भी ह्रस्व विसर्ग, ठीक है। उसके बाद बुद्धिमती केन उपेता, तो पुत्रद्वयम उपेता, पुत्र और ये द्वयम, ऐसा ही लिख दीजिए। द्वयम को आप आधा माँ लिखें क्योंकि आगे उ आ गया है। इसके बाद सुरभि इत्यस्य इंद्रस्य प्रश्नस्य किम उत्तरम ददाति, सुरभि क्या उत्तर देती है? तो जो सुरभि गाय है वो बोलती है भो इंद्र या भो आखंडला या भो बासव, अहम पुत्रस्य दैन्यम दृष्ट्वा रोदिमि, मैं पुत्र के दैन्यम यानी परेशानी को देखकर रोती हूँ। अस्माभिः कीदृशाः वृक्षाः सेवितव्याः, तो अस्माभिः फलच्छाया समन्वितः वृक्षः सेवितव्यः। जम्बुक कृतोत्साहः व्याघ्रः पुनः काननम् आगच्छत्। अब इसमें आपको घटनाक्रम सजाना है, तो सबसे पहले तो इसको आ जाएगा मार्गे सह एकम व्याघ्रम अपश्यत, ये एक नंबर, ठीक है। इसके बाद व्याघ्रः ये दो नंबर, व्याघ्रमारी यमिति मत्वा पलायता। फिर तीसरे नंबर पर आएगा जम्बुकृतोत्साह व्याघ्रः पुनः काननम अयच्छत, ये तृतीय क्रम पर, और प्रत्युत्पन्नमति शृगालम, शृगाल को डांटा उसने, तो ये आ जाएगा चौथा नंबर, ये हो जाएगा, ठीक है। मैंने क्रम डाले हुए हैं, एक और दो और तीन और ये हो जाएगा चार। अगला देखेंगे, वाच्य परिवर्तन करना है, बिल्कुल सरल है, क्योंकि वीडियो बड़ा हो रहा है फिर भी मैं वाच्य परिवर्तन तो बता ही देता हूँ। इसके बाद सेकंड स्टेप में मैं आपके लिए वाच्य परिवर्तन तेरह से बताऊंगा। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, पसंद आया हो तो वेट करें इसका, और बता के मैं दूसरे वीडियो को मैं आपको आगे के आंसर भेजता हूँ। छात्रः ग्रंथम पठति, तो छात्रेण, यहाँ कर्मवाच्य बनाना है, तो छात्रेण ग्रंथम का हो जाएगा ग्रंथः, छात्रेण ग्रंथः पठति तो पठ्यते, पठ्यते, बिल्कुल सरल हो गया ये। त्वया, अब यहाँ पर इन्होंने कर्मवाच्य त्वया सत्यम कथितम। अब चूंकि यहाँ पर इन्होंने कर्मवाच्य बनाया, इसका कर्तृवाच्य बनाया, त्वया का हो जाएगा त्वम, ठीक है, त्वम। सत्यम का सत्यम ही रहेगा क्योंकि ये द्विवचन एक वचन में सेम बन रहा है। त्वम सत्यम कथितम, कथितम में कितना प्रत्यय है और ये निष्ठा का प्रत्यय है, और इसका जब हम कर्तृवाच्य बनाते हैं तो तब तो प्रत्यय लग जाता है, तो ये हो जाएगा कथितवान। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रश्न बना दिया। इसके बाद काकः पिकस्य संततिम पालयति। अगर मैं आपसे कहूँ कि इसका आप बनाइए क्योंकि ये और सरल है तो मुझे अच्छा लगेगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करें और नहीं होगा तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बिल्कुल फटाफट दे।